Indian Idol हर हफ्ते अपने साथ एक धमाका लेकर आता है। शो पर हर हफ्ते नए मेहमान पहुंचते हैं और शो पर होता है ढेर सारा धमाल। इस हफ्ते इंडियन आइडल का एपिसोड बहुत ही शानदार होने वाला है। इंडियन आइडल का ये एपिसोड रिपब्लिक डे को लेकर होने वाला है। इंडियन आइडल के आने वाले एपिसोड में इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड के लिए सेट पर आर्मी मैन, पुलिसकर्मी, लाइफ गार्ड और दमकल कर्मी को चीफ गेस्ट के तौर पर इनवाइट किया गया। कंटेस्टेंट इन सभी को अपने गानों से ट्रिब्यूट देंगे। सेट पर इस दौरान देशभक्ति के तराने गूंजेंगे। सेट पर आए सभी खास मेहमान अपने कई सारे एक्सपीरियंस सेट पर शेयर करेंगे। सेट पर आए सभी खास मेहमानों को इस बार इंडियन आइडल के कंटेस्टेंट अपने गानों से सलामी देंगे। इंडियन आइडल इन सभी बहादुरों का सम्मान करेगा। इंडियन आइडल का ये एपिसोड होगा देशभक्ति के नाम। हाल ही में इस एपिसोड से जुड़ी एक खबर सामने आई थी, वो ये है कि neha kakkar ने एक बार फिर किसी की मदद की है। इंडियन आइडल के आने वाले एपिसोड में इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड के लिए सेट पर आर्मी मैन, पुलिसकर्मी, लाइफ गार्ड और दमकल कर्मी को चीफ गेस्ट के तौर पर इनवाइट किया गया है। इसी बीच neha kakkar एक बार फिर अपने उदार दिल नेचर के चलते चर्चा में आ गई है। नेहा ने शो पर आए चीफ गेस्ट में से एक दमकल कर्मी को दो लाख रुपए देने का प्रॉमिस किया। इस दमकल कर्मी का नाम bipin ganatra है। ये पिछले चालीस सालों से दमकल विभाग में सेवा दे रहे हैं। उनके इस काम के लिए विपिन को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। जब नेहा को इन चीज़ों की जानकारी लगी तब नेहा ने ये कहा कि जिस तरह आप अपने बारे में न सोचकर सभी लोगों की रक्षा करते हैं, ये स्वार्थहीन काम है। आपसे मिलकर मैं बता नहीं सकती कि कितनी खुश हूँ। मैं आपको दो लाख रुपए गिफ्ट में देना चाहती हूँ। इंडियन आइडल का ये एपिसोड बहुत ही एंटरटेनिंग होने वाला है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.